हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं दूर भाश पर 15 माई को प्राप्त होने पर स्टीम कुसुम लता चोहान ने हलका पटवारी कुसीब को मौके पर जाच करने को कहा जिसको लेकर 15 माई को हलका पटवारी कुसीब ने मौके पर जाकर देखा तो बड़े टेंट में 30 से 35 बेड लगा कर लोगों का इलाज करना पाया गया तथा कोरोना गाइडलाइन की पालना नहीं हो रही थी सोशल डिस्टेंसिंग की धजिया उड रही थी जिसकी सूचना पटवारी द्वारा STM को देने पर STM कुसुम लता चोहान मैराध्सवर टीम मौके पर आप पहुची मौके पर मेडिकल संचालक राजी इंडर सिंग सोलंकी द्वारा बड़ी जंख्या में बेड लगा कर मरीजों का इलाज करना पाया गया तथा साथ मरीज अस्पतार में भरती पाये गए जुनका इलाज जारी था तथा कोरोना में मरीज महमारी को देखते हुए लोग कही नहीं जाए ताकि लोगों से इलाज के नाम पर बड़ी राशी लूटी जाए इसके लिए ऑक्सिजन से लेंडर की भी विवस्ता अस्पतार में कर रखी थी स्टीम कुसुमलता चोहान द्वारा अपने आपको डॉक्टर बताने वाले राजेंद्र सिंग से पोचने पर उसने कोई संतोश रनक जवाब नहीं दिया तथा अपने आपको SN Medical College राजपूर का अंतिमवर्ष का छात्र बताया तथा राजेंद्र सिंग ने कहा कि मैं डॉक्टर हूँ तथा मेडिकल वा अस्पताल की मेरे पास डिग्री वा लाइसेंस मेरे नाम से है तथा SDM से उलजने लगा तथा अभधरता पूरन व्यवार करने लगा जिसको लेकर SDM ने पुलिस वा BCMO को सूचना देने पर सिवाना पुलिस वा BCMO संजे शर्मा मौके पर पाँचे तथा अस्पताल की जाज की वा लाइसेंस पर डिग्री संबंदत कागसात मांगने पर उपलब्द नहीं करवा पाने पर SDM ने मेडिकल वा अस्पताल को सील किया तथा डॉक्टर को पुलिस वारा गिरफतार किया गया BCMO संजे शर्मा ने बिना डिग्री लाइसेंस के अवैर तरीके से अस्पताल चलाने पर मुकदमा दच करवाया गया तथा SDM कुसुम लता चोहान ने अभधरता करने वा राजकारे में बाधा डालने का मुकदमा दच करवाया जागरुक टेवी के संबाधात से बात करते वे सिवाना उखन डदिकारी कुसुम लता चोहान इनों ने ये कहा कुशीप गाव में हमें एक शिकायत मिली थी जोला चाप डॉक्टर की कॉरोना मरीजों को चेक करके 30 से 40 बैड लगाकर बड़ा टेंट लगाकर क्लिनिक खोल लेगी आज हम पूरी राजसो टीम पुलीस जापता सहीथ हम वहाँ पहुचे हमने वहाँ देखा कि मेडिकर उपकरण और भरपूर मातरा में दवायों का स्टॉक पड़ा है साथ मैं डॉक्टर राजिंदर सोलंकी वहाँ पर मरीजों का इलाज कर रहे थे ओक्सिजन भी चड़ा रहे थे डिप चड़ा रहे थे दवायों लख रहे थे हमने उनसे उनकी डिग्री और लाइसेंस के बारे में पूछा तो उन्होंने किसी भी तरह का कोई संतोस चणक जबाब नहीं दिया जागरुक टेवी के बारे में इसे ठकररा मेगवाल के रिपोर्ट